Hello guys, welcome back to my channel. चलिए आज बनाते हैं हम गर्मियों का स्पेशल दही पुदीना पुलाव, जो कि पेट के लिए इतनी ज़्यादा ठंडा है ये कि मैं क्या बताऊँ। चावल भी ठंडा, दही भी ठंडा, पुदीना भी ठंडा, तीनों चीज़ ठंडे ठंडे है, तो आपको गर्मी होने का चांस ही नहीं होती है। और ये जो रेसिपी है ये मेरे बच्चों की मेन्यू में आया था, स्कूल की जो मेन्यू होती है ना लंच बॉक्स की, उसमें। तो ये तीसरे दिन का है, दूसरे दिन इडली था, फर्स्ट डे तो सैंडविच था, तो वो इडली की रेसिपी है इसलिए मैंने शेयर नहीं की। तो चलिए ये पुलाव मैंने कैसे बनाए देखते हैं। सबको आता होगा पर सब अपने अपने तरीके से बता बनाते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने कैसे बनाया है बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है पुदीना और हरी मिर्च पीसने के लिए, और दही भी है, और चावल आधा घंटा पहले मैंने भिगा के रख दिया था। आधा घंटा कम से कम पंद्रह मिनट तो भींगनी चाहिए चावल। अब यहाँ पर मैंने कुकर चढ़ा दिया है गैस पर, उस पर डाला है घी। अगर घी नहीं है तो आप रिफाइंड ऑयल यूज कर सकते हैं। और जीरा मैंने यहाँ पे डाल दिया है। जीरा ना बिल्कुल हल्का सा थोड़ा सा ही तड़कनी चाहिए, इसमें ना जीरा हमें जलाना नहीं है, जला दिए तो फिर वो बस जला जला ही लगता है। तो आप देख सकते हैं जीरा ना मेरी कितनी फ्राई हुई थी, बिल्कुल थोड़ी सी। तो यहाँ पर अब मैंने चावल डाल दिया है। ये चावल डेली जो हम खाते हैं घर में वही चावल है। इसके पुलाव के लिए मैं कोई बाहर से स्पेशल लेकर नहीं आई थी, तो भी ये इतना खिला खिला बना था, बहुत ही अच्छा बना था और मेरे बच्चों को भी तो बहुत पसंद आई ये। और यहाँ पर मैंने ये पुदीना और जो हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था वो डाल दूँगी अच्छे से। यहाँ पर ना ये है कि आप अपने अकॉर्डिंग पुदीना हरी मिर्च डाल सकते हैं, दही भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। किसी को कम पसंद है, किसी को ज़्यादा पसंद है। अगर ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा यूज कर सकते हैं, कम पसंद है तो कम यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं अच्छे से ये फ्राई कर लूँगी पाँच मिनट के लिए। ध्यान रहे कि ये नीचे से लगनी नहीं चाहिए, चलाते रहना है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दही। दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। ये दही मैंने रात में जमाया था और सुबह मैंने ये यूज कर लिया था, तो इतनी ज़्यादा खट्टी नहीं थी, ताज़ी दही थी। अब ये दही भी हम अच्छे से मिला लेंगे, फिर ये पाँच मिनट के लिए फिर फ्राई कर लेंगे चावल। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ नमक और शक्कर। नमक और शक्कर आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। फिर शक्कर की जो क्वांटिटी है वो कम होनी चाहिए नमक से। तो फिर हम ये पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो मिलकर ये हो गए पंद्रह मिनट के लिए हमें ये फ्राई ही करना है चावल, वो भी बिल्कुल कम आंच पे। तो ये अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पानी चावल में।
और चावल बिल्कुल हमारी ना डूब जाए इतनी ही पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। देख सकते हैं आप कितना पानी डाला है मैंने, बहुत ही कम। और यहाँ पर अब हम गैस कुकर कर देंगे बंद और लगा लेंगे एक सीटी। अब एक सीटी लगने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चावल मेरी कितनी खिली हुई बनी है, बिल्कुल अलग अलग सी ही ये दिखाई दे रही है। ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी थी, एकदम से खिला खिला है। और ये तो गर्मियों के लिए तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें ना हेल्दी चीज़ डली है, पुदीना और ये दही वगैरह। दही चावल की भी रेसिपी लेकर आऊँगी मैं किसी दिन। दही चावल भी मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। अब चलिए इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी दिखाई दे रही है चावल। खाने में तो एकदम से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी था। तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं चावल मेरा कितना खिला खिला बना है, एक एक दाना। तो चलिए अब मैं लगा लेती हूँ। टिफ़िन में मैंने बच्चों को दिया है, सिर्फ खीरा के साथ सर्व किया है, खीरा और प्याज के साथ। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।